निम्नलिखित समीकरणों का हल ज्ञात कीजिए। प्रश्न एक, सात माइनस छः एक्स बटा नौ एक्स बराबर एक बटा पंद्रह। सात माइनस छः एक्स बटा नौ एक्स बराबर एक बटा पंद्रह। तो इसको हल करना है, ये समीकरण है, इसको हल करना है। तो एक बटा पंद्रह है, यानी पंद्रह यहाँ पे भाग में है, बराबर के दायां तरफ पंद्रह क्या है, भाग में है। तो इसको अगर बायां तरफ करेंगे तो गुना में हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा पंद्रह गुना सात माइनस छः एक्स बराबर, अब नौ एक्स यहाँ पे भाग में है, बराबर के बायां तरफ नौ एक्स भाग में है, ठीक है, बटा में है तो भाग में हुआ, तो इसको दायां तरफ करेंगे तो एक से गुना हो जाएगा, यानी नौ एक्स गुना एक इसको लिख सकते हैं। देखिए एक से गुना हो जाएगा, तो जब भी इस तरह रहे तो तिरछा गुना कर लेंगे, यानी पंद्रह से इसको गुना कर लेंगे और एक से इसको। देखिए पंद्रह से इसको गुना कर लिए हैं, पंद्रह गुना सात माइनस छः एक्स बराबर नौ एक्स गुना एक, ठीक है, तिरछा गुना हो गया है, यानी जो भागा में था इस तरफ जाके गुना में, और जो इस तरफ भागा में है इस तरफ जाके गुना में हो जाएगा, ठीक है, या तिरछा गुना कर लेंगे, दोनों एक ही बात है। अब इसको गुना करते हैं तो पंद्रह सते एक सौ पाँच माइनस पंद्रह छक नब्बे, एक्स है तो एक्स देंगे, बराबर नौ एक्स गुना एक, नौ एक्स, ठीक है, एक से गुना होके नौ एक्स हो जाएगा। तो पंद्रह से दोनों को गुना करके हम लिख लिए हैं यहाँ पे। अब देखिए माइनस नब्बे एक्स, नौ एक्स को इधर लाएंगे यानी दायां से बायां तरफ, तो माइनस नौ एक्स हो जाएगा, और एक सौ पाँच को बायां से दायां तरफ ले जाएंगे तो हो जाएगा माइनस एक सौ पाँच, ठीक है। तो माइनस नब्बे एक्स माइनस नौ एक्स, नौ एक्स को इधर लाए हैं दायां से बायां तरफ, तो एक्स एक्स को साथ में कर लेना है और संख्या को इस तरफ भेज देंगे यानी दायां तरफ। तो माइनस नब्बे एक्स और माइनस नौ एक्स कितना हो गया, माइनस निन्यानवे एक्स बराबर माइनस एक सौ पाँच। तो एक्स बराबर एक्स बराबर हो जाएगा माइनस एक सौ पाँच बटा माइनस निन्यानवे, तो बराबर के बायां तरफ x के साथ माइनस निन्यानवे गुना में है तो दायां तरफ भेजेंगे तो भाग में हो जाएगा, तो हम लिख देंगे बटा में माइनस निन्यानवे। अब माइनस माइनस हो गया प्लस, ठीक है। ये कट रहा है किससे, तीन से कट रहा है। देखिए तैंतीस तिया निन्यानवे, पैंतीस तिया एक सौ पाँच, तीन के तीन के पहाड़ा में यानी तीन से दोनों कट रहा है, तो तीन से काट लेंगे। कितना बार में कट रहा है, तो तीन से पैंतीस बार में और तीन से तैंतीस बार में। तो इसका उत्तर आ गया है, कितना आ गया इसका उत्तर, इसका उत्तर आ गया बराबर पैंतीस बटा तैंतीस, यानी x बराबर आ गया पैंतीस बटा तैंतीस, ठीक है। तो इस समीकरण का हल निकल चुका है। प्रश्न दो, जेड बटा चार बराबर जेड जोड़ पंद्रह बटा नौ, तो ये है प्रश्न, ठीक है। तो क्या करेंगे, तिरछा गुना करेंगे, यानी नौ गुना जेड नौ जेड हो जाएगा, और चार से उसको गुना कर देंगे, यानी जेड जोड़ पंद्रह को चार से, तो इस तरह लिख लेंगे। तो बराबर के दायां तरफ जो भागा में है, नौ यहाँ पे भागा में है तो इस तरफ जाके गुना में हो जाएगा दायां तरफ, और चार भागा में है इधर बराबर के बायां तरफ, तो दायां तरफ जाके गुना में हो जाएगा, ठीक है। या तिरछा गुना, दोनों एक ही बात है, या तिरछा करें गुना करें, या जो भागा में है उसको गुना में लाएं, ठीक है। तो नौ जेड बराबर कितना हो गया, चार गुना जेड चार जेड जोड़ पंद्रह चौक साठ, चार गुना जेड चार जेड जोड़ का चिन्ह है तो जोड़ का चिन्ह देंगे, चार गुना पंद्रह, पंद्रह चौक साठ, तो ये हो गया नौ जेड माइनस चार जेड बराबर साठ। अब चार जेड को इस तरफ लाएंगे, दायां तरफ से बायां तरफ, तो माइनस चार जेड हो जाएगा और बराबर साठ लिख लेंगे। तो नौ में से चार गया तो पाँच, यानी पाँच जेड हो जाएगा बराबर साठ। तो जेड बराबर, तो अतः जेड बराबर हो गया साठ बटा पाँच।
यानी बराबर के बायां तरफ गुना में है पाँच और जेड गुना में है, तो पाँच जो है इस तरफ जाके भाग में हो जाएगा दायां तरफ, तो पाँच से साठ को काट देंगे तो कितना में बारह पच्चीस साठ होता है, ठीक है। तो इसका उत्तर आ जाएगा बारह, यानी कितना आ गया इसका उत्तर, साठ को पाँच से भाग देंगे तो बारह, क्योंकि बारह पच्चीस साठ होता है, ठीक है। तो साठ को पाँच से भाग देंगे तो बारह आ जाएगा, यानी जेड बराबर आ गया बारह, इसका उत्तर। प्रश्न तीन, तो प्रश्न तीन में है x square minus x minus दो का होल स्क्वायर बराबर बत्तीस, तो ये है प्रश्न, ठीक है। तो x square minus x minus दो का होल स्क्वायर बराबर बत्तीस, तो इसको लिख लेंगे एक्स स्क्वायर माइनस कोष्टक देंगे। अब देखिए एक्स माइनस दो का होल स्क्वायर क्या होता है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर के सूत्र पे है। तो देखिए इसका सूत्र हम पहले बताते हैं। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है a square minus two a b plus b square, ठीक है। देखिए ए माइनस बी के होल स्क्वायर के सूत्र पे ये बैठेगा, तो ए के जगह पे एक्स है, बी के जगह पे दो है, तो इसको हम इस, इस सूत्र इस जैस इसके जैसा लिख लेंगे a square minus two a b यानी two into a into b, यानी ये तीनों गुना में है, जोड़ बी स्क्वायर। तो इसको हम लिख लेंगे x square minus two into x into two जोड़ बी स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर, कोष्टक बंद करेंगे और इस तरफ लिखेंगे बत्तीस। तो देखिए a square minus two a b ये गुना में है तीनों, ठीक है, दशमलव नहीं समझना है इसको, ये तीनों गुना में है, जोड़ बी स्क्वायर। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर a square minus two a b plus b square, इस तरह लिख लेंगे। तो एक्स स्क्वायर माइनस, अब देखिए इसको हम लिख लेंगे एक्स स्क्वायर माइनस दो दूना चार एक्स, देखिए तीनों गुना हो जाएगा तो दो दूना चार, चार गुना एक्स चार एक्स प्लस दो का वर्ग, दो का वर्ग कितना हो जाएगा चार, तो यहाँ पे चार लिख लेंगे बराबर बत्तीस, ठीक है। इस तरह हम इसको लिख लेंगे। देखिए दो का वर्ग कितना होता है चार, अब यहाँ पे हम कोष्टक हटाएंगे, ये जो कोष्टक है छोटा कोष्टक है इसको हटाएंगे तो बाहर माइनस का चिन्ह है तो इन सब का चिन्ह बदल जाएगा, यानी जो प्लस में है वो माइनस में हो जाएगा, जो माइनस में है देखिए माइनस माइनस क्या होगा प्लस, यहाँ पे चार एक्स प्लस माइनस माइनस यानी चार, और ये प्लस में था तो यहाँ माइनस प्लस माइनस माइनस, यानी इन तीनों का चिन्ह बदल जाएगा क्योंकि कोष्टक के बाहर माइनस का चिन्ह है तो कोष्टक हटाने पे सबका चिन्ह बदल जाएगा तीनों का। ये प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, ये माइनस में है तो प्लस में, ये प्लस में है तो माइनस में। अब लिखेंगे बत्तीस। अब देखिए ये x square minus x square शून्य आ जाएगा क्योंकि एक माइनस में है एक प्लस में है, तो एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर घटाएंगे तो शून्य आ जाएगा, तो इसको इस तरह से हम काट देंगे। ठीक है, क्या बच गया तो चार एक्स बराबर लिख लेंगे बत्तीस जोड़ चार, माइनस चार को बायां से दायां तरफ लाएंगे तो प्लस चार हो जाएगा, तो चार एक्स बराबर बत्तीस चार छत्तीस, बत्तीस और चार को जोड़ेंगे तो छत्तीस आ जाएगा, तो एक्स बराबर कितना हो गया छत्तीस बटा चार, तो छत्तीस बटा चार यानी छत्तीस को चार से भाग देंगे तो नौ आ जाएगा, यानी इसका उत्तर हो गया नौ। तो इस तरह इसको हल कर लेंगे।